Hello everyone, welcome to minis cook. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Soya Chunks की रेसिपी। इस soyavadi की सब्ज़ी को हम बहुत ही टेस्टी और चटपटा बनाएँगे, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चले अब हम जल्दी से शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने 100 ग्राम जितने Soya Chunks लिए हैं, अब उसे हम बॉईल करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन में तीन कप जितना पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। अब हमारे Soya Chunks को हम इसमें बॉईल होने के लिए रख देंगे। Soya Chunks को हम मीडियम गैस की फ्लेम पर पाँच से छः मिनट तक अच्छे से बॉईल कर लेंगे। थोड़ी ही देर के बाद आप देख सकते हो कि Soya Chunks है वो साइज में तीन गुना हो चुका है, यानी कि वो बहुत ही अच्छी तरीके से अब फूल चुका है। गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और इनमें से सारा पानी निकाल देंगे और इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से ठंडी होने देंगे। जब ये हल्की सी ठंडी हो जाए तब हम इनमें से पानी को रिमूव कर देंगे। तो इस तरह से हम Soya Chunks को हाथों में लेंगे और इस तरह से प्रेस कर देंगे ताकि इनमें जो एक्स्ट्रा पानी है वो सारा रिमूव हो जाए। यहाँ पर हमें इस बात का खास ध्यान रखना है कि Soya Chunks में से हमें पानी को अच्छे से रिमूव कर लेना है। अगर इनमें पानी रह जाएगा तो जब हम उसे ग्रेवी में ऐड करेंगे तो वो हमारी ग्रेवी के फ्लेवर को अच्छे से एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने सारे Soya Chunks में से पानी को अच्छे से रिमूव कर लिया है। अब हम यहाँ पर एक पैन लेंगे और उसमें वन टेबलस्पून जितना तेल ऐड करेंगे और जो Soya Chunks को हमें पानी से रिमूव करके रखा था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। मीडियम गैस की फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक वड़ी को अच्छे से रोस्ट करेंगे। वड़ी को इस तरह से रोस्ट करने से अगर इसमें थोड़ा सा भी पानी का पोर्शन रह गया हो तो वो अच्छे से ड्राई हो जाएगा और जब हम उसे ग्रेवी में ऐड करेंगे तो वो बहुत ही अच्छे से फ्लेवर उनमें आ जाएगा। दो से तीन मिनट हो जाने के बाद आप देख सकते हो कि अब हमारी जो soyavadi है वो अच्छे से ड्राई हो चुकी है और अगर आप उसे इस तरह से देखोगे तो आप देख सकते हो कि इनमें से हल्का सा ब्राउन कलर इस पर आ चुका है। इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और soyavadi को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
और अब सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पर ही मैंने एक पैन लिया है, उसमें मैं तीन टेबलस्पून जितना तेल ऐड करूँगी। अब मैंने यहाँ पर थोड़े से खड़े मसाले लिए हैं, वन टीस्पून जीरा, थ्री लौंग, आधा इंच दालचीनी का टुकड़ा और दो सूखी हुई लाल मिर्च। जैसे ही तेल हमारा गर्म होता है, खड़े मसाले को हम इनमें सोते कर लेंगे। सब्जी में खड़े मसाले ऐड करने से इसका जो टेस्ट है वो सब्जी में बहुत ही अच्छा अच्छे से सोते हो जाने के बाद अब मैंने यहाँ पर एक बड़ी साइज़ की प्याज, इसे मैंने अच्छे से finely चॉप करके लिया है, वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। प्याज को हम तब तक पकाएँगे जब तक कि इसका कलर हल्का सा चेंज नहीं हो जाता। तो जब तक हमारी प्याज अच्छे से पकती है तब तक हम बना लेते हैं tomato की प्यूरी। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक मिक्सर ग्राइंडिंग जार लिया है, उसमें मैं दो मीडियम साइज़ के tomato ऐड करूँगी। साथ ही में मैं उसमें एक इंच अदरक का टुकड़ा ऐड करूँगी और उसमें पाँच से छः कलियाँ हम लहसुन की ऐड कर देंगे। ढक्कन को हम बंद कर देंगे और इसकी पेस्ट बना लेंगे। इसमें हमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारी स्मूथ पेस्ट बनकर अब रेडी हो चुकी है। और अब हम सब्जी को देख लेंगे। दो से तीन मिनट हो जाने के बाद आप देख सकते हो कि प्याज हमारी अच्छे से अब पक चुकी है। अब हमने जो tomato की प्यूरी बनाकर रखी थी वो हम इसमें ऐड कर देंगे और उसके साथ ही हम उसमें स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हमें इसे अच्छे से पकाना है, तब तक पकाएँगे जब तक कि किनारे पर से तेल अलग ना आने लगे। और तब तक बना लेते हैं हम मसाला पेस्ट। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी लिया है, उसमें मैं वन टेबलस्पून जितना red chilli powder ऐड करूँगी। वन टेबलस्पून हम उसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे। वन हाफ टी स्पून हम उसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। और यहाँ पर मैंने वन टीस्पून जितना roasted cumin powder लिया है वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। और फिर सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारी जो ग्रेवी है वो अच्छे से पक चुकी है। अब हमने जो मसाला पेस्ट रेडी करके रखी थी वो हम इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पर मसाला पेस्ट ऐड करने से क्या होगा कि हमारी सब्जी में वो बहुत अच्छा फ्लेवर देंगी और साथ ही में इसका कलर भी बहुत अच्छा आएगा। इसे भी हम एक से दो मिनट के लिए ग्रेवी में अच्छे से पका लेंगे।
अच्छे से पक जाने पर अब हमने जो soyavadi को रोस्ट करके रखा था वो हम ग्रेवी में ऐड कर देंगे। यहाँ पर हमारी soyavadi है वो थोड़ी सी सॉफ्ट है, इसलिए जब हम उसे ग्रेवी में ऐड करेंगे तो वो ग्रेवी के फ्लेवर को अच्छे से एब्जॉर्ब कर लेगी। जब हमारी soyavadi ग्रेवी के साथ अच्छे से कोट हो जाए तब हम उसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैंने वन हाफ कप जितना पानी लिया है वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी। यहाँ पर पानी ऐड करते वक्त हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमें ग्रेवी को कितना थिक या तो फिर पतला बनाना है, उस हिसाब से हम उसमें पानी ऐड करेंगे। और फिर इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हम यहाँ पर दो से तीन मिनट के लिए मीडियम गैस की फ्लेम पर इसे ढककर पकाएंगे। तो इसे हम कवर कर देंगे और दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से इसे पकने देंगे ताकि जो इसकी फ्लेवर है वो हमारी वड़ी में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। और फिर हम उसे चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारी जो ग्रेवी है वो बहुत ही थिक हो चुकी है और soyavadi में इसकी फ्लेवर भी एब्जॉर्ब हो चुकी है। अभी soyavadi को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैं उसमें वन हाफ टी स्पून जितना garam masala, one half teaspoon जितनी शुगर और यहाँ पर वन टीस्पून जितनी मैंने यहाँ पर kasuri methi ली है वो मैं इस तरह से हाथों में क्रश करके फिर इसमें ऐड कर दूंगी। यहाँ पर शुगर ऐड करना बिल्कुल ही ऑप्शनल है, अगर आप इसे पसंद नहीं करते हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो। लेकिन शुगर ऐड करने से क्या होगा कि हमारे सारे मसालों को वो बैलेंस करेगी। और फिर यहाँ सारे मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारा बहुत ही टेस्टी soyavadi की सब्जी बनकर अब तैयार हो चुकी है। अब लास्ट में हम उसमें थोड़ा सा धनिया ऐड करेंगे और फिर गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे। तो यहाँ पर हमारी बहुत ही टेस्टी soyavadi की सब्जी बनकर अब रेडी है। अब हम उसे सर्व कर लेंगे। तो जब घर में कोई भी सब्जी ना हो तब आप इस soyavadi की सब्जी को रोज़ की सब्जी से कुछ अलग इस तरह से बहुत ही टेस्टी बना सकते हो। इस soyavadi की सब्जी को आप रोटी के साथ या तो फिर चावल के साथ ले सकते हो। I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नए रेसिपी के साथ और तब तक के लिए बाय बाय।